लोकसभा चुनाव से ठीक पहले बीजेपी ने CAA कानून का इंप्लीमेंटेशन तो कर दिया है, लेकिन अब देश ही नहीं विदेश में भी इसका विरोध होने लगा है। मोदी जी के जिगरी दोस्त ने भी मोदी सरकार के इस फैसले पर सवाल उठा दिए हैं। मोदी जी के चहेते देश ने भी कहा है कि CAA कानून भेदभाव करने वाला है और मोदी जी के चहेते दोस्त के अलावा भी दुनिया के लोगों के राइट्स की रक्षा करने वाली संस्था ने भी मोदी सरकार के फैसले को गलत बताया है। कहा है कि ये कानून मुसलमानों के खिलाफ है। दरअसल लोकसभा चुनाव को देखते हुए अपने फायदे के लिए ठीक लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी ने CAA कानून लागू कर दिया है, उसका इंप्लीमेंटेशन कर दिया है, जिसमें कहा गया है कि मुसलमानों के अलावा पाकिस्तान, अफगानिस्तान या बांग्लादेश से आए हिंदू, सिख, बौद्ध, पारसी, ईसाई और जैन समुदाय के लोगों को नागरिकता दी जाएगी, जबकि मुसलमानों को इस कानून के तहत कोई भी लाभ नहीं होने वाला है। इसी कानून को लागू करने के बाद अब मोदी सरकार का विदेशों में विरोध होने लगा है। देश के लोग तो विरोध कर ही रहे थे, लेकिन अब अमेरिका और UN की तरफ से भी इस कानून को लेकर चिंता जाहिर की गई है। संयुक्त राष्ट्र और अमेरिका द्वारा नागरिकता संशोधन कानून को लेकर चिंता जाहिर की गई है। संयुक्त राष्ट्र ने CAA कानून को भेदभावपूर्ण बताया है। वहीं अमेरिका का कहना है कि वो इस मामले पर अपनी पैनी नजर बनाए हुए है। एक मीडिया संस्थान से बात करते हुए अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता ने कहा है, हम 11 मार्च को जारी किए गए CAA की अधिसूचना को लेकर परेशान हैं। पूरे मामले को लेकर हम गहनता से विश्लेषण कर रहे हैं कि वहां इसे कैसे लागू किया जाएगा। धार्मिक आजादी को सम्मान और सभी समुदायों के लिए कानून के तहत समान व्यवहार लागू करना मूलभूत लोकतांत्रिक सिद्धांत है। मतलब अब अमेरिकी प्रवक्ता हमारे देश के प्रधानमंत्री को समझाना उन्हें पड़ रहा है कि सभी लोगों के साथ एक जैसा व्यवहार करो, सबको अपना धर्म मानने की आजादी है और सभी लोगों का कानून के तहत बराबर सम्मान होना चाहिए। दोस्तों, सिर्फ अमेरिका या UN ही नहीं बल्कि इसके अलावा भी ह्यूमन राइट्स वॉच और एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी इस कानून को लेकर सवाल खड़े किए हैं। ह्यूमन राइट्स वॉच और एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी इस कानून को लेकर मुसलमानों के खिलाफ उन्होंने इसको बताया है। उन्होंने कहा है कि ये जो कानून है वो मुसलमानों के खिलाफ भेदभाव करने वाला है। दुनिया के देश संस्था इस कानून को भेदभाव करने वाला बता रहे हैं, लेकिन अमित शाह जी बोल रहे हैं कि इस कानून से कुछ नहीं होगा, मुसलमानों पर कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। अगर वाकई फर्क नहीं पड़ेगा तो फिर क्यों अमेरिका अब इस पर आवाज उठाने लगा है? ह्यूमन राइट्स देखने वाली संस्था इसको मुसलमानों के खिलाफ बता रही है। दोस्तों, बस बीजेपी कानून लेकर आ जाती है, लेकिन इन लोगों को पता ही नहीं होता कि कानून क्यों लाया जा रहा है, कैसे उसे इंप्लीमेंट करना है, उसका क्या फायदा होगा, क्या नुकसान होंगे। बीजेपी को कुछ भी नहीं पता, क्योंकि लोकसभा चुनाव नजदीक है, इसी वजह से कानून लाया जा रहा है। जबकि सड़सठ लाख बच्चे हर रोज गरीबी की वजह से भुखमरी की वजह से भूखे पेट सोने का मजबूर है, लेकिन सरकार इस पर ध्यान ही नहीं देती। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में हमारी हालत पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल से भी ज्यादा बुरी है। मतलब भारत में इन देशों से भी ज्यादा भुखमरी है, लेकिन सरकार इस पर ध्यान ही नहीं दे रही है। बस उसे तो चुनाव में फायदे के लिए बाहरी लोगों को भारत में लाना है, लेकिन मोदी सरकार को ये ही नहीं पता कि इतनी भुखमरी है तो इन लोगों को बसाएंगे कहां पर, कहां से इन लोगों को रोजगार दिया जाएगा, कैसे नौकरियां देंगे। सरकार को कुछ भी नहीं पता, बस पता है तो इस बात का कि कैसे चुनावों में जनता का फायदा उठाना है, कैसे उन्हें पागल बनाकर उनके वोट लेने हैं। खैर दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है इस वीडियो पर, हमें अपनी राय जरूर दें और बाकी तमाम खबरों को देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ।